नमस्कार, मैं अचार्य डक्टर दिलीब कुमार, पिएजडी गोल्ड मेल्डिस नवीव जोती सिक्सेंस इंसान की पाठशाला में आपका स्वागत करता हूँ आज मैं आपको करक लगन में बुद्ध बारां भावों में क्या क्या पल देगा विस्तार से बताता हूँ करक लगन में बुद्ध थर्ड हाउस त्रिस्टाय भाव का स्वामी, ट्वेल्थ हाउस त्रिक भाव का स्वामी, दो अशुब भावों का स्वामी होने के कारण परमपापी हो गया करक लगन, में बुद् Dub first house में हो तो ये दिखबली होता है जातक बुद्धिमान, विद्वान, चंचल और तरक्षिल भी होता है जातक बहुत चलाक होता है जातक रोगी भी होता है दवाईयों पर खर्चा बहुत अधिक करना पड़ता है शरीर दुर्बल रहता है भाई बैनों के सुख से वंचित रहता है लेकिन ट्वेलथ लोड का लगन में होना जातको विदेश्यों से धन प्राप्ति का अफसर पर्दान करता है करक लगन में बुध सेकेंड आउस में सिंग राशी में होता है 12th लोड का बारवे भाव के स्वामी का बुद्ध धन भाव में धन की हानी करता है कुटुम के परिवार के सद्दस्यों से संबंदों में कमी करता है जाता कि वानी मदूर होती है लेकिन सिक्षा प्राप्ती में बहुत रुकावटे आती है बिकार के तर्क वितर्क भहस करता है साहस प्राक्रम में कमी होती है भाई बेहनों से संबंद अच्छे नहीं होते है करक लगन में बुद्ध थर्ड हाउस में अपनी उच राशी कन्या राशी में होता है जातक बुद्धिमान वैवार कुशल होता है कलपना शील लिखन के कारियों में रूची रखने वाला होता है भाई बेहनों से संबंद बहुत अच्छे होते हैं जातक को जोतिश, धार्मिक कारिये करम कार्ण में रूची होती है स्पोर्स में भी बहुत रूची रखता है अच्छा किलाड़ी बन सकता है साहस प्राकरम अधिक होता है बुद्धिमान होता है विद्वान होता है सिक्षा अच्छी होती है वेपारी भी अच्छा होता है Mathematics Calculation में Expert होता है करक लगन में पुथ Fourth House में तुलाराशी में होता है जातक को माता का सुख कम प्राप्त होता है माता का स्वास्त भी खराब रहता है भूमी, मकान, वाहन, संपत्यादी का सुख बहुत संगर्ष करने के बाद ही मिलता है वेपसाई में नोकरी में अनेक परिवर्तनों के बाद सभलता प्राप्त होती है शिक्षा प्राप्ति में भी बधाई आती हैं करक लगन में बुद्ध फिफ्त आउस में वर्ष्चिक राशी में होता है जातक चतुर बुद्धिमान होता है लेकिन बहुत अर्चनों के बाद ही उच्षा में सभलता प्राप्त करता है बहुत वै करने के बाद तथा कठिन प्रयासों के बाद ही आएके साधन जुटा पाता है संतान प्राप्ति में भी बधायाती है संतान सुक भी प्राप्ति नहीं होता है करक लगन में बुद्ध सिख साउस में धनूराशी में होता है यह विपरीत राजी हो गए जातक अपनी मेहनस से गुप्त युक्तियों द्वारा धन की प्राप्ति करता है जातक गुणी होता है अनिक कलाओं का जानकार होता है परन्तु लाब उठा नहीं पाता है जातक को देश विदेश की यात्राओं के अफसर प्राप्त होते हैं जिससे वो धन लाब कमाता है भाई बैनों से संबन अच्छे नहीं होते हैं करक लगन में सेमंध हाउस में बुथ मकर राशी में होता है जातक सुन्दर बुद्धिमान स्पष्ट वक्ता चंचल और आसिथर मन वाला होता है जातक कि पत्नी बुद्धिमान और अच्छे कुलकी होती है लेकिन ट्वेल्थ लॉड का सेवंध हाउस में बैठना वैवाईक जीवन में परिशानी देता है यदि किसी पाप ग्रह का परभाव हो तो तलाक की भी संभावना बढ़ जाती है और यदि शनी का सेवंध हाउस पर परभाव हो तो जातक इंपोटेंट नपुन सको होता है जिसके कारण वैवाईक जीवन में बहुत परिशानी आती है पाडनर्शिप में भी ज्यादा सक्सेस्पुल नहीं होता है करक लगन में एर्थ हाउस में बुध कुम्वराशी में होता है यह विप्रीत राजी हो गया जातो कुद्धन प्राप्ती होती है विदेशों से या शरीरिक कस्ट भी होता है गुप्त रोक की भी समाबना रहती है विर्थ के खर्चे बहुत अधिक होते हैं करक लगन में नाइन्थ हाउस में बुध अपनी नीच राशी मीन राशी में होता है जातक कि भाग्य कमजोर होता है जातक कि जीवन में कारे में वैपार में बार ब कम होता है, इंकम से ज़्यादा खर्चे अधिक होते हैं, भाई बहनों से भी संबन अच्छे नहीं होते करक लगन में 10 ताउस में, बुद्ध, मेश राशी में होता है, जातक के वेपसाई में बार बार परिवर्टन होता है, बहुत संगरश करना पड़ता है, मान समान में कमी होती है, खर्चे बहुत अधिक होते हैं, धन हानी होती है लेकिन जातक विदेशों से विदेशियों से वेपार करता है तो धनलाब भी होता है एक्सपोर्ड इंपोर्ड के काम में भी धनलाब होगा करक लगन में बुद्ह 11 फा व्रिश्राशी में होता है जातक कि शिक्षा प्राप्ति में बहुत अर्चने आती है जातक बुद्धिमान होता है लेकिन लाव के साथ साथ वे अधिक होते हैं एक्स्पोर्ड इिंपॉर्ड में के कामों से धनलाप कमा सकता है विदेशों से विद्योशियों से या मल्टिनाशनल कंपनियों से वेपारिक संबंदो तो भी धनलाप की प्राप्ति होती है करक लगन में बुद्ध 12th house में आपने सुवराशी मित्वन राशी में होता है यह विपरीत राजी हो गया है वेपार के लिए जातक बहुत यात्राएं करता है विदेशी यात्राएं भी बहुत होती है जातक बहुत संगर्श करता है उसके बाद ही उसे कामियावी प्राप्त होती है जातक परवपकारी होता है धार्मिक होता है सुसाइटी में बहुत करता है नमस्कार